हेलो फ्रेंज कैसे हो आप लोग आई होप आप सब बहुत अच्छे होगे आपके सामने यहां पर तीन कार्ड है आज का टॉपिक है कि वह परसन जिसके बारे में आप सोच रहे हैं वह परसन आपके बारे में क्या सोचता है क्या महसूस करता है उसकी ट्रू फिलिंग क्या है लिए तो आज हम यही जा रहे हैं कि वह परसन आपके बारे में क्या सोचते हैं जिसको आप लाइक कर रहे हैं जिसको पसंद करते हैं आपके लाइफ पार्टनर भी हो सकते हैं आपके वाइफेंड भी हो सकते हैं आपकी गर्फेंड भी हो सकती हैं कोई भी परसन जिससे आप उनसे connect में है, आप relationship में है, आपके ex नहीं, वो ex-olivating हम नहीं कर रहे हैं, अभी जो person आपके life में है, आप connect में है, वो person भी जानता है कि हम दोनों relationship में हैं, तो वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, यह हम देख रहे हैं, भले वो ऐसा कुछ हो गया हो, कि आप लोग की ब तो अमेदब करते हैं कि कार्ण जानुकि छानने कार्ण से वह जानने के लिखता है निया आज की और स्थी साथ मैच हो आपके सामने यहाँ पर 3 k फीर आपड़ा है थेकत हैं लुए हैं और इंप और तो यहां 3 कार्ड हैं आपके सामनेदों चुने हैं चुन लिए निन लेजए संदू का आपको में और लंदेन आपको सब हो 911 तो जो भी कार्ड आपको सबसे पहले दिखाई देता उस कार्ड को आप शून लीजे फिर हम देखते हैं वो परसन आपके बारे में क्या सोच रहा है क्या सोच रहा है तो यह कार्ड नमबर वन अभी स्टार्ट करते हैं यहां से हम देखते हैं हमें क्या पता चलता है कि उस प इतने सब्सक्रम करें दिए काफी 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 हर्ट हमाया है पता है साज इसने कोसी से पता भी ना हो कुछ लोगों ने काफी हर्ड किया से कंगोई यव हो सकते हैं जिसने इन्हें तो लुट कर से फैमिली इनके साथ नहीं है अकसे इनके खिलाफ रहती है, फैमिली का महौल ज़्यादा अच्छा नहीं है, पारवारी की स्थिति उतनी अच्छी नहीं चल लगी है, फैमिली में काफी ज़्यादा तनाव रहता है और ऐसा दिख रहा है और काफी ऐसा है यह पोसन हर्ट मैसूस कर रहा है आपने आपको, आए देखते हैं वो पोसन आपके बारे में क्या सूचता है, यह काट काफी अच्छा है, यह पोसन आपको काफी ज़्यादा एक हिमत वाला महनती इनसान, जो सबकी कदर करता है और महनत पे भरोसा करता है, साथ में इसको यह भी पता है कि रिलेशनशिप के लिए आपने का सूच जो अभी इसके माइंट में चल लही है जो उसकी दिलि शूच आपके बारे में रखता है, वो काफी रिस्पेक्ट वाली है, काफी ज़्यादा आपसे आप असको यह सम्मान करता है कि आपने काफी कुछ दिया है इस परसन को जिस्ते के लिए मतलब ऐसे काम बी किया ह तो यह परसन आपकी दिल से आपकी रिस्पेक्ट करता है अब सामने से सायद ना बता पाए कभी यह परसन लेकिन इसे पता है इसका दिल जानता है कि आप काफी अच्छे नेचर के इनसान है और आप जैसा इनसान सायद उसे नहीं मिलेगा लाइफ में कभी तो यह चीज तो उसे पता है उसकी जो दिल की इच्छा है वो यह जानता है कि आप काफी अच्छे परसन है आईए देख लेते हैं आपका रिलेशनसिप relationship के बारे में तो यह दिख रहा है कि काफी अच्छा समय आपके life में आने वाला है आपकी personal life से जुड़ा हुआ तो एक change होगा अगर जो भी परिसितियां ऐसी चल लगी है कि बिल्कुल भी आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या होगा तो एक अचानल से change आएगा जो भी समय चल ला है उस हिसाब से जो change होगा ना कि आपको समझ में नहीं आएगा कि यह कैसे हो गया यह तो मैंने सोचा ही नहीं था तो चेंज का इंतिजार करिए बहुँ ज़दा आप परिशान है तो relationship अच्छा तो चल ला है आपका लेकिन कहीं नहीं family problem है person काफी hurt है वो आपसे नहीं hurt है वो अपने यह बात के लिए कि वो आपसे hurt नहीं है वो hurt है लेकिन आपसे नहीं है वो किसी चीज वो सोचता है उसके लिए उसके लाइप में है को सोचता है की आपकी वारे में क्या सोचते हैं तो यह जो कार्ड है कहीं ना कहीं दिखा रहा है कि यह परसन अब धे所 je अपरसन हो गया कि काफी जादा दिखिया है कि दोनों ही कार्ड काफी जादा पॉजटव हैं साकरात्मक सोच वाले Specifically काहशिता है कोई भी उसके मन में ऐसी चीज नहीं है कि आपको यह परसन कुछ खराब सौचता हो आपके बारे में कि तो दिल में कोई भी खराब चीज नहीं रखता है आपके लिए हो सकता है सामने से कभी-कभी लड़ाई जगड़ा हो जाता हो तो वह दूसरी बात है लेकिन अंदर से जो इसकी पसंद की जो ट्रूइ फिलिंग है अंदर से वह काफी ज़्यादा पॉजिव है आपके लिए उमीद करते हैं आपको यह रिडिंग अच्छी लगी हो अगर नहीं किया तो प्लीज सस्क्राइब माई चैनल फ्रेंड्स आई देखते हैं कार्ड नंबर 2 जिन लगों ने भी यहला कार्ड चुना है आई देखते हैं आपके परसंद की त्रू फिलिंग क्या है आपके लिए आपके बारे में क्या सोच रखते हैं और क्या सोचते हैं करी में देखते हैं तो चलिए देख लेते हैं पुरसण की सोच क्या आया आपके लिए और युसस के कर बारे में क्या सोच है और ऊपका रिलेशनशिप यहें तीन इंडिक यहां पता चले गा की गिए एसी हो गई गтор अचाए ऐसा बहुँआ है कि बहुत ज्यादर काफी जरा बूँज्ज ही आताफ का फिल कर दाब विर्क किया लगना कि अपनी इस अपनी फैमली में अपनी शीषर्टिस में हैं जरा कि असार कर लिया पर्सवर्思द का मिया के लिए आप समॉसरे गालगा है कि तका हो फिल कर ताथ podemos 묶ने साहरा कहों कर लिया दूए सहारे की जरुवत है, सहारा खोज रहा है ये परसन अभी आपके बारे में क्या सोचता है तो सेम चीज मुझे दिख रही है, कहीं न कहीं ये परसन आप में वो सहारा खोजता है वो उमीद इसको नजर आती है आप में यह परसन चाहता है कि आप उसके लाइफ में रहें, बने रहें क्योंकि जब भी परसन आप से कनेक्ट में रहता है तो इसको फील होता है कि इसके जिवन में कहीं न कहीं एक सहारा बना हुआ है तो यह अपने आपको बहुत अकेरा फील करता है लेकिन जब भी परसन ये आप से connect होता तैसे लगता है कि इसके life में कोई है आप दोनों का relationship देखे relationship दिखा रहा है ऐसा है कि इसमें थोड़ा सा उता चड़ाओ आता रहा जाता रहेगा थोड़ा सा इसमें family का issue भी दिखेगा हो सकता है आप दोनों की कास्टिप में काफी ज़्यादा अंतर है आपका कास्ट धरम ये दोनों अलग हो सकता है या तो फिर ऐसा हो सकता है कि आपका जो relationship है कहीं ना कहीं आपके family को पसंद नहीं आएगा आप दोनों की family को पसंद नहीं आएगा लेकिन यह person की जो सोच है आपके लिए वो काफ़ि साकरातमक है वो सोचता है कि आपको एक सहारे की रूप में देखता है मतलब आप ऐक ऐसी person है जो किसी के पास अगर बाते भी कर रहा हैं किसी के पास भी बैढ़े भी हैं तो उस पर सामने वाले परसन को काफी positive feel होता है तो आप एक ऐसे person है, सहारा देने वाले person है कि आप कभी भी किसी का सहारा बन जाते हैं बहुत ही असाने से लोग आपको अपने दिल की बाते हैं share करते हैं, आप सुनते ही हैं उनकी बाते और बहुत positive आपके साथ feel होता है लोगों को तो ये person भी आपके बारे में यही सोचता है कि आप सच में एक ऐसी person है उसके life में ये उसकी दिली की इच्छा है, मतब दिली सोच है उसकी आपके लिए कि कहीं न कहीं परसन जानता है कि आप बहुत ही सा कराबनग person है अगर आपके शादी हो चुकी है फिर आप ये रिडिंग कहीं न कहीं जो आपके life partner है वो काफी जादा धकावा feel करते हैं उनको लग रहा है उनके सार पे बहुत जिम्मिदारिया है लेकिन कोई सहारा नहीं है उनका लेकिन साहर में जब आपकी सोच को connect करते हैं वो महसूस करते हैं कि कहीं न कहीं आप उनके सहारा है और जीवन में हमेशा उसके साथ रहेंगे और आपका साथ ही उनको कहीं न कहीं होसला देता है तो आपका जो वही है और आप दोनका जो relationship है वही सेम चीज मुझे दिख रही है कि काफी जड़ा उता चड़ाओ अपना रहता है हमेशा लडाई जगड़ा होता रहता है मनमटाओ भी होता रहता है क्योंकि family reasons में आजाता है जो भी लडाई जगड़ा होता है कहीं न कहीं family member को लेके ही होता है या फिर की तरफसे हो सकते है या फिर उनकी तरफ समय कोज़़ा है वजह हमेशा कोई ना और परसन होता है आपके लडाई का आप खुद नहीं होते हैं कोई दूसरा ही उतके आता है जयसे female जजान वाना बाते कर रहें कोई दूसरा मतलब आपने किसी के बात ले लेगी फैमिली मेंबर में से किसी एक को ठाली आ रहे है वो ऐसा या है वो ऐसी तो इसमें आपका लडाई जगडा होता है कभी आपको लेके नहीं होता है कि आप में यह कमी है आप में यह खराबी है वजह हमेसा कोई दूसरा रहता यह था उनके लिए इनकी शादी हो चुकी है तो लडाई चकड़े का महौल होता है इस वज़े से परसंट कुछ जादा ही अपने आप पो डिस्टरब महसूस करता है परसंट डिस्टरब है आप उनके लिए एक सहारा की रूप में है यह फील करता है जो ट्रू फीलिंग है व कार्ट नमबर 3 जिन लोगों ने भी यह वाला कार्ट चुना है आप देख सकते हैं इस कार्ट को हाईए देखते हैं आपके परसंट आपके बारे में क्या सोच रखते हैं उनकी करेंट फिर आपके बारे में क्या सोच है उसको देखेंगे जात में आप दोनों का रिलेशनशिप देखेंगे तो यह है उनकी करेंट फिलिंग बहुत अच्छी नहीं दिखाई देरी है करेंट फिलिंग लग रहा है परसन सब कुछ पांते हुए भी कुछ कमी फिल कर रहा अपने ज सेम चीथ देखें क्या देखांग आप दोनों का जो एंशिपग दनों को और्फिल बहुत आप भी कर रहा है कहीं न कहीं आप हुएँ पहुत ज़ड़ा हर्ट है मुझे लग रहा कहीं कहीं मिसंदर्स्टैंडिंग है आप दोनों ने एक दूसरे को और ताईम नहीं दिया म आप ने कभी अपनी प्रॉब्लम इंसे साथ सेयर नहीं की सेम चीज है वह परसंड भी कभी सेयर नहीं कर पाया तो आप दोनों ही अलग अलग नराज हैं दूसरे से यह परसंड भी जानता है कि आप बहुत दुखी आत्मा है देखिए हम बहुत सेयर पात कर रहे हैं वीच में आपको इसी ऐसी लैंग्विज में बोल दिया कि दुखी आत्मा तो यही चीज है ना देखिए दुखी आत्मा बने रहने से कुछ नहीं होगा क्योंकि हम आए जीवन के जो समस्याइं होती हैं उसे हम ही खतम कर सकते हैं अपनी समस्याओं को अपने उपर आपके जितना भावी होने देंगे वो आपके जीवन में उतना घुशती चली जाएंगी अगर ऐसी सिच्वेशन आपके लाइफ में है तो उसे बाहर निकलिए आप बहुत मजबूत इंसान हैं चोटी मुरी समस्याइं आपको तोड़ नहीं सकती है सेम सेंपर में बहुत जाते हैं उसे भी पता है कि आप बहुत जादा है लेकिन वह क्या करें वह वही हो बहुत अच्छा नहीं हो रहा है अब आप दोनों के life चल रही है, आप दोनों का ही same feeling है दूसरे की पती है, अब आपसे क्या कहा जाए, आपसे क्या लड़ा जाए, क्योंकि आप खुद भी दुखी है, आप दोनों का relationship देखिये, अब आप दोनों की जो बाते थी सेम हो रही थी, आपके एनरजी भी सेम मैच कर रही थी. कहीं ने कहीं आप दोनों में soulmate connection अग्धम स्टॉंग है. Soulmate connection है आपका और उससे से एक चीज़ क्लियर हो रही है. कहीं ने कहीं in future का relationship है. काफी अच्य मोड लेने वाला है. एक Celebration का Card है आप इसको एक Shardı का Card ही मान सकते हैं और एक अच्छे Future का Card ही मान सकते हैं आपके Relationship में एक अच्छा समय आएगा उसका भी Card मान सकते हैं तो यह जो Card है आपके Relationship के लिए काफ़ी अच्छा Card है आप दोने की जो Sतीती है आप दोने की जो Feeling अभी है तो पढ़ेगा अच्छा क्योंकि कहीं न कहीं जब परसन की सीम एनरजी है आप उसे भी महसूस हो रहा है कि आप भी सीम चीज से गुजर रहे हैं और आपको भी पता है कि वह परसन भी काफी दुखी है कहीं न कहीं आपकी जो दोस्ती हो मजबूत होगी और एक नहीं दिसा मे अब अब भी अच्छा नहीं चल आए बहुत कुछ लेकिन आप दोनों का future जो relationship का जो रिस्ते का future वो काफी अच्छा है आप दोनों जुड़ेंगे बाते होंगी आप दोनों की और साथ में आप लों का time भी बहुत अच्छा रहेगा इन future तो उम्हीं करते हैं वो समय परसन सोचता है आपके बारे बारे में वही है जो फील कर रहा है अपने लाइफ में या तो परसन भी जानता है कि आप भी बहत कुछ नहीं है हो सकता है आप दोनों में जानता है लेकिन वो परसन के भी जानता है कि कहीं ना कहीं कि आप भी बहुत ज़रा दुखी है दुखी वो अपने आपको भी समझता है दुखी वो परसन है भी साथ में वो आपके बारे भी यही फील करता है कि आप भी बहुत ज़रा दुखी है यही दि दोनों का दुख्या है הוא को से भुख का तो से कर pronounced दे कि दुख का है थी अप लोगों का सीरिक दे कि गाल जन्षा घंची अधी करें को अगर यही अदवाइस आयगा धुर्डम करें अगर अप दोनों की बहुत अच्य बैंती है तो आप दोनों अपने अपने जो भी जल से जल अपने इस इस्तिती को खतम करें, बहुत लंबे समय तक किसी चीज में रहना आची चीज नहीं होती है, आपकी जीवन पड़ा है, अगर कुछ ऐसी चीजे हो भी जाती है लाइफ में, जो आपको हर्ट कर रही है, आपको दुखी कर रही है, उनसे बहार निकलिए, जिदन अली आप बहार निकलेंगे, जीवन की नहीं सुरवात होगी, तो आप दोनों का रिस्ता काफी अच्छा दिख रहा है, लेकिन अभी जो आपका समय जैसा की फीलिंग है, जैसा इनका समय और आपका जो दिख रहा है, तो उस हिसाफ से लग रहा है, थोगा सा समय मिलते हैं नेक्स वीडियो में, बाई